देखो, जब से इंटरनेट इन्वेंट हुआ है, जब से जीमेल आया है, तब से हम हज़ारों ईमेल रोज़ भेजते हैं और हज़ारों ईमेल रोज़ रिसीव करते हैं। अब तो ईमेल के माध्यम से आप ओटीपी भी लेते हो और कोई भी ऐसी वेबसाइट नहीं है या कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहां पे आपको ईमेल की आवश्यकता ना पड़े। और जीमेल तो इसके लिए सबसे बड़ा वरदान है, जो google का एक फ्री टूल है। इस वीडियो में हम जीमेल के कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जानने वाले हैं जो आपके बहुत काम आएंगे। तो हमेशा की तरह ये एक और ज़बरदस्त वीडियो होने वाला है। मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूँ my big guide smart class में और हमेशा की तरह आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। पुराने वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, सोशल मीडिया का भी है, वहाँ से जाइए, देखिए, ज्वाइन करिए और ज्ञान के महासागर में डुबकी लगाइए। चलिए बिना कुछ देर के शुरू करते हैं जीमेल के ये कुछ ज़बरदस्त टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपके बहुत काम आने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जीमेल पे आ जाते हैं और यहाँ पर अब हम सीखने वाले हैं कि कैसे आप किसी भी व्यक्ति को मेल भेजते समय एक Passcode उसको अप्लाई कर दो, जिससे उसके अलावा कोई और व्यक्ति यदि चाहे भी तो उस मेल को ना पढ़ पाए। ऐसा कैसे हम कर सकते हैं, ऐसा कैसे मेल हम बना सकते हैं कि भाई मेल पढ़ने से पहले उसको उसमें एक ओटीपी या पासवर्ड डालना पड़े। तो उसके लिए बहुत सिंपल है कि आपको यहाँ पे कंपोज पे जाना है और यहाँ पे एक मैं छोटा सा मेल टाइप कर देता हूँ, ऊपर ईमेल आईडी डाल देता हूँ एंड यहाँ पे मान के चलो मैं केवल हाई लिखता हूँ, ठीक है। अब मुझे मेल इनको भेजना है आ, अपने स्टाफ मेंबर को और मैं चाह रहा हूँ ये जब भी मेल खोलें तब इनको यहाँ पे एक पासवर्ड डालना हो। तो उसके लिए यहाँ पे नीचे आपको एक लॉक जैसा आइकन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कॉन्फिडेंशियल मोड आपके सामने आ जाएगा और इसमें लिखा होगा कि जो पढ़ने वाला है वो ना इस मेल को फॉरवर्ड कर सकता है, कॉपी कर सकता है, प्रिंट कर सकता है, ना डाउनलोड कर सकता है, वो ऑप्शन उसके पास आएंगे ही नहीं। और यहाँ पे इसका एक्सपायरी जो टाइम है वो दे रखा है। अब आप इस वाली कॉन्फिडेंशियल मोड को कितने टाइम में एक्सपायर करना चाहते हैं, तो यहाँ पे एक दिन से लेके पाँच साल तक का समय है, तो हम एक दिन डालेंगे। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे रिक्वायर Passcode का ऑप्शन है, तो all passcode will be generated by Google, Google के थ्रू ये Passcode जनरेट होंगे। तो अब हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे एसएमएस Passcode एंड यहाँ से सेव करेंगे। और जैसे ही हम यहाँ से इसे सेंड करेंगे तो देखो सेंड करते समय ही यहाँ पे कंफर्म फ़ोन नंबर का ऑप्शन आएगा। अब ये फ़ोन नंबर किसका होगा? ये उस व्यक्ति का फ़ोन नंबर होगा जिसे आप ये मेल भेज रहे हो। अब ईमेल बॉक्स तो मतलब computer तो सबके सामने खुला रहता है, तो कोई भी व्यक्ति आगे उस मेल को ना पढ़ पाए बीच में, तो Passcode बड़ा ज़रूरी है। मानो कि फॉरवर्ड हो गया, गलती से कोई चीज़ हो गई। अब यहाँ पे आप अपना कंट्री कोड सेलेक्ट करेंगे। तो अब यहाँ पे मैंने मान के चलते हैं कि उस व्यक्ति का फ़ोन नंबर डाल दिया है जिसे मैं ये मेल भेज रहा हूँ, और उसके बाद मैं यहाँ से इसे सेंड करूँगा।
अब देखो मेल तो चला गया, लेकिन अब जब वो उस व्यक्ति के पास पहुंचेगा तब उसके सामने वो कैसा दिखाई देगा, एक बार ये भी देख लेते हैं। तो आप यहाँ पे देखो कि मेरी मेल आईडी से ही एक मेल यहाँ पे आ चुका है जिसमें मैंने हाई लिखा था। अब यहाँ पे देखो कि जब मैं मेल ओपन कर रहा हूँ तो लिखा हुआ आ रहा है verify identity, to view this mail you just first confirm your identity, a one time passcode will be send this number. तो यहाँ पे जो मोबाइल नंबर है उसके लास्ट टू वर्ड्स आ रहे हैं। तो यहाँ पे सेंड Passcode पे जैसे आप क्लिक करेंगे या वो व्यक्ति क्लिक करेगा तो जो Passcode है वो उसके मोबाइल नंबर पर भेज दिया जाएगा। अब जैसे ही मैं यहाँ से सेंड Passcode करूँगा तो एक Passcode यहाँ से उस मोबाइल नंबर पे भेजा जाएगा और यहाँ पे एंटर Passcode का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे मान के चलते हैं वो Passcode मेरे पास आ गया है। अब मैं यहाँ से इसे सबमिट करूंगा और जैसे ही मैं सबमिट करूंगा वैसे ही मुझे जो मेल के अंदर मैसेज मिला था हाय, वो मैं पढ़ पाऊंगा। अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे सिर्फ रिप्लाई करने का ऑप्शन है, फॉरवर्ड करने का कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिया गया है। तो अगर ये ट्रिक आपको अच्छा लगा हो, ये टिप्स आपको अच्छी लगी हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। अब बढ़ते हैं अपने एक और ज़बरदस्त ट्रिक की तरफ, और वो है कि अगर आपने एक ईमेल टाइप किया और आपने उसको ड्राफ्ट करने से पहले ही सेंड कर दिया, यानी अगर वो ड्राफ्ट कंडीशन में है या आपने कुछ स्पेलिंग कहीं मिस्टेक कर दी और वो सेंड हो गया गलती से, तो कैसे आप Undo वाला जो ऑप्शन है जो एम एस वर्ड में एक्सेल में आप इस्तेमाल करते हो कि भाई चला गया, आप कैसे भी करके इसको वापस ले आऊँ, वैसा ऑप्शन कैसे इस्तेमाल कर सकते हो। तो उसके लिए आपको सेटिंग पे जाना है, ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे Undo सेंड का ऑप्शन आपको दिखेगा। अब देखो यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सेंड कैंसिलेशन पीरियड पाँच सेकेंड। अब मैं इसको बढ़ा के दस सेकेंड कर देता हूँ, तो अब मुझे दस सेकेंड का समय मिल जाएगा आ, मेल को वापस लाने के लिए या मेल को कैंसिल करने के लिए। अब इस कंडीशन में क्या होगा कि जब भी जीमेल किसी को मेल करेगा और आपने जो टाइम पीरियड दे रखा है तो इतने सेकंड बाद उसको मेल करेगा आपके भेजने के बाद भी। तो मैं दस सेकंड यहाँ पे लगा देता हूँ और यहाँ नीचे से मैं इसको सेव कर दूंगा। ठीक है, अब यहाँ से एक मेल मैं बनाऊंगा और यहाँ से मैं इसको सेंड करता हूँ। तो यहाँ पे मैसेज सेंड लिखा आएगा। अगर आपको ये भेजना है तो आप जाने दीजिए, नहीं तो यहाँ से Undo कर दीजिए। तो जैसे मैं Undo करूँगा फिर दोबारा से यहाँ पे जो मैसेज बॉक्स है मेरे सामने आ जाएगा, मतलब हमने मेल भेज भी दिया और उसको कैंसिल भी कर दिया। तो ये यहाँ से आप जो टाइम पीरियड है वो सेट कर सकते हो कि अगर कभी एक्सीडेंटली कोई मेल चला जाए तो कैसे उसे कैंसिल करना है। अब बढ़ते हैं अपने अगले ज़बरदस्त ट्रिक की तरफ और ये बहुत ही यूज़फुल है। आपने एक मेल बनाया, पुराना ईमेल है आपका और आप अब एक नया मेल बना रहे हो, तो आप पुराने वाले ईमेल के सारे मेल्स नए मेल पर कैसे फॉरवर्ड कर सकते हो, पहली चीज़ तो ये। एंड दूसरी चीज़ ये कि आपके ऑफिस के स्टाफ के पास एक ईमेल आईडी है और आपके पास ईमेल आईडी है। अब स्टाफ कुछ पर्टिकुलर मेल्स को आपसे चाहता है कि सर ये मेल मेरे पास आप फॉरवर्ड कर दीजिए, तो कैसे एक कीवर्ड बेस्ड मेल को आप ऑटो फॉरवर्डिंग पे लगा सकते हो, मतलब सारे मेल फॉरवर्ड ना हो, कुछ मेल्स हैं उसमें से जो फॉरवर्ड होते रहे। तो मेल फॉरवर्डिंग आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए हमको जाना है सेटिंग्स पर एंड यहाँ पे ऑल सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है।
एंड यहाँ पे आपको forwarding and POP and IMAP का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे चले जाइए। अब यहाँ पे आपको ऐड फॉरवर्डिंग एड्रेस का ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे वो ईमेल एड्रेस डाल दीजिए जिस पे आप अपने मेल को फॉरवर्ड कराना चाहते हैं। अब मान के चलते हैं ये जो ईमेल एड्रेस है ये मेरा नया ईमेल एड्रेस है और जिस मेल को मैं फॉरवर्ड करा रहा हूँ वो पुराना है। यहाँ पे मैंने ईमेल डाला और यहाँ से मैंने इसे नेक्स्ट किया। तो अब आपको क्या करना होगा, आपको अपने ईमेल को वेरीफाई करना होगा कि ये आप ही हैं, नहीं तो हो सकता है कोई और भी व्यक्ति आपके ईमेल को फॉरवर्ड कर सके। तो इसको हम वेरीफाई करेंगे। अब देखो मेल वेरीफाई हो गया है, बस अब मुझे यहाँ से प्रोसीड करना है और मेरे इस ईमेल पे आने वाले सारे मेल फॉरवर्ड होना शुरू हो जाएंगे। अब देखो यहाँ पे आ गया वेरीफाई, ये ईमेल एड्रेस आ गया और अब मेरे इस ईमेल पे आने वाले सारे मेल इस नए वाले ईमेल पे फॉरवर्ड होंगे। तो ये तो हो गया सारे ईमेल्स को फॉरवर्ड करना। अब हम ये समझ लेते हैं अगर आपने मेल फॉरवर्डिंग लगा दी है तो उसको कैसे हम ख़त्म करेंगे। तो यहाँ पे देखिए नीचे रिमूव एड्रेस का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, हम यहाँ से इसे ओके करेंगे और जो हमारी मेल फॉरवर्डिंग है वो रिमूव हो जाएगी। तो इस तरह से आप कंप्लीट ईमेल को किसी दूसरे नए मेल पे फॉरवर्ड करा सकते हैं। अब चलिए बढ़ते हैं अपने अगले ट्रिक की तरफ। तो देखा आपने, computer की जो जानकारी है वो हर चीज़ को आसान बना देती है, आपकी कई समस्याओं का समाधान कर देती है और आजकल तो हर जगह, हर फील्ड, हर जॉब में computer की नॉलेज होना अनिवार्य है। लेकिन ये सीखेंगे आप कहाँ से? तो आपके लिए मैंने शुद्ध सरल हिंदी भाषा में एक बहुत ही बेहतरीन computer कोर्स तैयार किया है जिसमें 22 से ज़्यादा प्रोफेशनल कोर्स हैं और ये जो कोर्स है ये ऑफलाइन मोड में है, यानी इसके लिए आपको इंटरनेट की भी आवश्यकता नहीं है। स्क्रीन पे ये जो लिस्ट दिख रही है ये 22 के 22 कोर्स आपको ऑफलाइन मोड में इस पेन ड्राइव के अंदर आपके घर पर भेजे जाएंगे और अभी इस कोर्स पर चल रहा है पूरे 80% का डिस्काउंट, यानी हमारे समर कैंप ऑफर अभी चालू है जिसमें आप इस कोर्स को केवल और केवल चौबीस सौ निन्यानवे रुपये में ले सकते हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करिए और इससे संबंधित आपको जो भी जानकारी चाहिए आप हमारे टीम मेंबर मनोज और तरुण से बात कर सकते हैं। उनका नंबर मैंने यहाँ पे नीचे स्क्रीन पे दे रखा है, या फिर आप हमारी website offline dot P C skill dot in पर जा सकते हैं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आप देखिए कि जो मेरा मेल है अभी मैंने नया बनाया है, वहाँ पे कोई भी जो ईमेल है वो ऑर्गेनाइज नहीं आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कोई भी टैब वगैरह नहीं आ रहा है। अब वो टैब्स हम कैसे लेके आएंगे, तो हम जाएंगे सेटिंग के आइकन पे, ऑल सेटिंग्स पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे इनबॉक्स का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इनबॉक्स पे आप क्लिक कर देंगे तो इनबॉक्स पे यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी आती हैं। तो जीमेल क्या करेगा, जैसे आप यहाँ पे प्रमोशनल, सोशल, अपडेट और फॉर्म्स वालों पे जैसे टिक लगाएंगे, यहाँ पे जितनी कैटेगरी दे रखी हैं, तो आपके ईमेल्स को अपने आप से फिल्टर करेगा और आपको वहाँ पे कैटेगरी डिस्प्ले कर देगा। मैं यहाँ पे ये सब पे टिक लगा देता हूँ और यहाँ से सेव चेंज कर दूंगा। तो यहाँ पे कोई भी टैब नहीं आ रहा था, वहाँ पे प्राइमरी ईमेल्स मुझे यहाँ दिख रहे हैं, प्रमोशनल ईमेल्स मुझे यहाँ दिख रहे हैं, सोशल यहाँ दिख रहे हैं, अपडेट्स मुझे यहाँ पे दिखेंगे और कुछ फॉर्म्स वाले मेल मुझे यहाँ पे दिखेंगे। तो इस तरह से आप जो है टैब में अपनी मेल को कैटेगराइज कर सकते हो। इसके साथ में यहाँ पे एक ऑप्शन और भी है कि देखो अब मुझे ये मेल पढ़ना है तो मैं इसको यहाँ से क्लिक करके ओपन करूँगा और तब पढ़ूंगा। अब मुझे दूसरे किसी मेल पे जाना है तो मैं दोबारा वापस जाऊंगा एंड दोबारा मेल को ओपन करूंगा, फिर किसी और को पढ़ना है तो फिर बैक जाऊंगा, फिर पढ़ूंगा। तो यहाँ पे एक आप Reading Pane भी लगा सकते हो कि आपने क्लिक किया और यहाँ मेल आ गया। तो इसके लिए आपको सेटिंग्स पे जाना है, मोर सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ से दोबारा से इंडेक्स पे क्लिक करना है। नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको Reading Pane का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो आपको ये किस साइड लगाना है, राइट में लगाना है या ब्लो में लगाना है, आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं राइट में सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर से मैं यहाँ से इसे सेव चेंज करूँगा। तो अब जैसे ही मैं किसी भी मेल पे क्लिक करूँगा तो देखो मुझे यहाँ पे वो सीधे सीधे पढ़ने को मिल जाएगा। ये देखो मैं किसी मेल पे क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे बैक जाने की ज़रूरत नहीं, मैं एक एक करके बहुत सारे मेल बहुत कम समय के अंदर पढ़ सकता हूँ। अब मान के चलते हैं कि आपका जो इंटरनेट है वो हमेशा ठीक तरह से नहीं चलता है, या आप किसी ऐसी जगह पे जा रहे हो कि आपको मेल भी पढ़ने हैं लेकिन आपके पास में इंटरनेट नहीं है। उस समय के लिए आप अपने पूरे के पूरे जीमेल को ऑफलाइन कर सकते हो। मेल को ऑफलाइन करने के लिए आपको सेटिंग पे क्लिक करना है, ऑल सेटिंग्स पे जाना है और यहाँ पे आपको ऑफलाइन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए एंड यहाँ से एनेबल Offline Email पे चले जाइए। अब यहाँ से देखिए आपको स्टोरेज दिखाई देगा, यूजिंग बाईस एम बी स्टोरेज चाहिए इसको आपके computer में ऑफलाइन होने के लिए। और यहाँ पे जो सिंक सेटिंग है, यानी कितने दिन के जो ईमेल हैं वो ऑफलाइन हो, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। मैं सात दिन के जो मेल हैं वो ऑफलाइन कर लेता हूँ और सिक्योरिटी पर्पज़ से यहाँ पे keep offline data in my computer पे मैं टिक लगा दूंगा एंड यहाँ से सेव चेंज कर दूंगा। तो अब जब भी मेरे पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं होगा तब भी मैं सात दिन तक के जो मेल हैं वो मेल बॉक्स में जाके पढ़ सकता हूँ। मेरा जीमेल google क्रोम के अंदर ऑफलाइन हो जाएगा। अब एक और ट्रिक समझ लेते हैं कि आज आपने कोई मेल तैयार किया और वो आपको कल या परसों किसी व्यक्ति को भेजना था, लेकिन आप कल और परसों तो छुट्टी पे जा रहे हैं, तो आपके पीछे से खुद ब खुद जीमेल उस मेल को उस टाइम पे और उस डेट पे कैसे भेजेगा, तो आप मेल को शेड्यूल कैसे कर पाएंगे। तो इसके लिए कंपोज के बटन पे जाइए, यहाँ पे आप उस व्यक्ति का मेल एड्रेस टाइप करिए, यहाँ पे आपको आपका मैसेज टाइप करना है, नीचे जो भी मैसेज लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। इसके बाद में सेंड की जगह आपको यहाँ पे शेड्यूल सेंड करना है और शेड्यूल सेंड जैसे आप करेंगे तो यहाँ पे टुमारो मॉर्निंग, आफ्टरनून मॉर्निंग और मंडे मॉर्निंग जैसे ऑप्शन दिखाई देंगे, मतलब आगे के तीन दिन या चार दिन का ऑप्शन दिखाई देगा। या फिर आप यहाँ से डेट एंड टाइम पिक कर सकते हो इस कैलेंडर में से। तो मान के चलो मुझे इकतीस तारीख को ये मेल भेजना है और यहाँ पे जो टाइम है वो मैं अपने हिसाब से लिख कर और इसे शेड्यूल कर सकता हूँ। तो ये मैसेज मुझे शेड्यूल्ड वाले ऑप्शन में यहाँ पे दिखाई देगा। मैं जितने भी मैसेज शेड्यूल करूँगा वो मुझे यहाँ दिखाई देंगे और वो कब भेजा जाएगा उसकी भी डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अब मान के चलते हैं जीमेल पर आप बहुत सारे लोगों को एक जैसे मैसेज भेजते रहते हैं, तो इसके लिए एक बढ़िया सा टेम्पलेट तैयार कर सकते हैं और एक क्लिक के अंदर वो जो सारा मेल है और जो सब्जेक्ट है वो आपके सामने आ जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने ये मैसेज कंपोज किया, अब मुझे मेरे किसी स्टाफ को भेजना है तो यहाँ पे अब मैंने ईमेल एड्रेस तो टाइप कर दिया। इसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे आपको टेम्पलेट्स का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे आप देखो एक टेम्पलेट मैंने हेलो मैसेज का तैयार किया था, मैं इस पर क्लिक करूँगा और जैसे ही मैं हेलो मैसेज के टेम्पलेट को सेलेक्ट करूँगा वैसे ही यहाँ पे देखो आप सब्जेक्ट आ जाएगा और नीचे जो मेल है वो लिखा हुआ आ जाएगा। अब बस मुझे थोड़ा सा और चेंज करना है और इसे बस सेंड कर देना है या भेज देना है। तो नया टेम्पलेट बनाने के लिए आप यहाँ पे कुछ भी जो आप चाहें वो टाइप कर लीजिए। तो पहले मैं ईमेल एड्रेस हटा देता हूँ और यहाँ पे एक मैसेज टाइप करता हूँ। तो यहाँ पे एक छोटा सा फ़नी मैसेज लिखा है, आप कैसे हैं, नमस्ते, आप कैसे हैं, आपको आज ऑफिस नहीं आना है। मान के चलो कि मुझे इसी मैसेज का एक टेम्पलेट बनाना है, बार बार कई लोगों को मुझे भेजना है। तो बस यहीं पे मैं जाऊँगा एंड थ्री डॉट पे मैं क्लिक करूँगा, टेम्पलेट पे जाऊँगा और यहाँ पे सेव ड्राफ्ट एज टेम्पलेट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे सेव एज न्यू टेम्पलेट पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे देखो जो सब्जेक्ट है मैसेज का वो यहाँ पे आ जाएगा। अब मैं इसे सेव कर दूंगा। अब अगली बार जब मुझे सेम ये बिल्कुल मैसेज टाइप करना है तो मैं कंपोज के बटन पे जाऊंगा, थ्री डॉट पे क्लिक करूंगा, टेम्पलेट्स पे जाके यहाँ पे बस आपको यहाँ पे टेम्पलेट्स दिख जाएगा, आप कैसे हैं। मैं क्लिक करूंगा, वो पूरा का पूरा जो एंटायर मैसेज है वो आपके सामने टाइप होके आ जाएगा। अब बस आपको ऊपर ईमेल एड्रेसेस डालने हैं और मैसेज को भेज देना है। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में हमने जाना कि जीमेल के वो कौन-कौन से टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिनसे आप अपने मेल भेजने के तरीके को और भी बेटर बना सकते हो, अपने टाइम को बचा सकते हो और छुट्टियों में भी कैसे पीछे से अपने मेल को सेंड कर सकते हो, कैसे ईमेल को फॉरवर्ड कर सकते हो। इसमें से कोई भी टिप्स एंड ट्रिक्स अगर आपको अच्छी लगी हो तो नीचे के ज़रूर कमेंट करना, बताना कि ये आपको कैसा लगा। इसके साथ में एक आपके लिए प्रश्न भी है जिसका उत्तर आपको नीचे कमेंट में करके देना है कि जो जीमेल था उसका इन्वेंशन कब हुआ था या जीमेल पहली बार कब लॉन्च हुआ था। तो अगर आपको ये पता हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।